जैसाइराम, नमस्कार, मैं ब्रिज मोहन सूरी, मोटिवेशनल स्पीकर, साइंग रन्त राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट, स्वागत कर रहा हूँ आपके इस चैनल में, चैनल जिसका नाम ब्रिज मोहन सूरी है, उसमें आपका स्वागत है, आज हम एक नया वीडियो लेकर हाजिर हैं, और इच्छा करते हैं, आशा करते हैं, कि आप बहुत प्रेम के साथ इसे देखेंगे, और दूसरे लोगों को भी शेयर करेंगे, ताकि लोग इसको देखकर फायदा ले सकें, त आज का जो ये टोटका है, ये बहुत लाब देता है, आप जानते हैं, मैं प्रति दिन एक उपाय बताता हूं, ये उपाय आपकी कोई भी राशी है, आपका कोई भी ग्रह है, आप कर सकते हैं, यानि किसी पर कौन सी राशी चल रही है, किसी पर कौन सा ग्रह चल रहा है, कोंसी अंतरदशा चल रही है, इसका कोई विचार नहीं है, ये जो मैंने उपाएट बनाये होते हैं, ये गोचर, राशी ग्रहों को देखते हुए, सयुकत रूप से बनाये होते हैं, जो आपको लाब देते हैं, आपके ध्यातमिकता को बढ़ाते हैं, और आपके सबी ग्रहो को उच्छ करते हैं यदि परिवार का एक सदस्य करता है से हाथ में जल ले ले ये फिंगर को ऐसे करके हाथ में जल ले ले और संकलब करे कि मैं जो ये उपाय करने जा रही हूं या करने जा रहा हूं इसका फल फला फला व्यक्ति को मिले या मेरे पुरे परिवार को मिले और पिर जल्ला से जमीन पर गिरा दें, तो इसका लाब पूरे परिवार को मिलेगा, यानि ये ऐसे टोटकी हैं, ऐसे उपाएं हैं, जो आपका बहुत उधार कर सकते हैं, इनको आम मत समझिए, मैं प्रती दिन बता रहा हूं, प्रती दिन मेहनत करता हूं आप लोगों के लिए, मेरी इच्छा ये है कि आप खुश है, मेरी इच्छा ये है आपके घर में बहुत सरा धन आए, मेरी इच्छा ये है कि यदि आपके पती, आपका बेटा, आपकी मा, आपके पिता, कोई भी आपसे नराज है, तो मिलन हो जाए, मैं ये चाहता हूं आपका करजा उतर जाए, मैं ये चाहता हूँ, आपका अपना मकान हो, मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी दुख आपके पास ना आए, तो इसलिए नए-नए टोटके, नए-नए उपए डूंड कर लाता रहता हूँ, तो आप कीजिए, दिल से कीजिए, वैसे आपको बता दू कि यदि कोई प्रबल समस्या हो जैसे कुछ लोगों के बच्चा नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, अब जनम कुडली में यदि पांचवे घर में राहू बैठे हैं और बहुत शक्ती लेकर बैठे हैं, तो बेटे की प्रबलम आएगी, प्रंतु उसका उपाय क्या है, पती-पत्नी की दुबारा शादी करवा दीजिए, बच्चा हो जाएगा, आप सभी मत करना शुरू कर देना ये, ये देखना पड़ता है जनम पत्री में, अलग-अलग उपाय होते हैं, तो जनम पत्री में, परतेक समस्या का हाल चिपा हुआ है, सिरफ डूण ने की वश्क्या है, हम डूणते हैं, फिर आपको हाल बताते हैं, कहिंबर होता है, बहुत प्रबल्ल योग है, वो योग कारे नहीं करता है, जब उस योग में कारे होता है, तो सब कुछ होना लगता यानि योग है योग ने आपको विदेश बेज दिया आप वो एक्टिवेट नहीं है आप विदेश गए वहाँ कामयाब नहीं हो रहे है परन्तु जैसे ही योग एक्टिवेट हुआ आप कामयाब हो गए तो ये सब कुछ जनम पत्री में होता है प्रन्तु ये जो टोटके हैं बहुत एहम होते हैं इनको कीजिए जितना कर सकते हैं कीजिए किसी दिन नहीं भी कर पाते तो कोई प्राब्लम नहीं है प्रन्तु कोशिश कीजिए प्रति दिन कीजी और यादा से यादा शेर भी कीजी जैसे चक्रवती व्याज होते हैं मूलदन फिर उसके उपर व्याज लगता है फिर चक्रवती व्याज लगता है ऐसे जब आप लोगों को शेर करते हैं और वो देखकर उपाये करते हैं उनको लाब मिलता है, तो जो पुन्य प्रापत होता है, उसका हिस्सा आपको भी मिलता है, तो इस परकार आप लाब ले सकते हैं, अगर बत्ती का ये टोटका ये उपाए आज आपने करना है, नोट कर लीजिए अच्छी तरह से, एक अगर बत्ती ले लीजिए, उसको हाथ मे लेकर उपर से नीचे की तरफ अपने प्रमातमा अपने गुरु का नाम सिम्रन करते हुए अभी मंतृत कर लीजिए उपर दो उंगलियों में पकड़ लीजिए चाप करते हुए नीचे नीचे जाते जाएए और अगर पतिस मापत हो जाएगी फिर उपर जाएगे ऐसे ग्यारा बार कर लीजिए, नाम सिम्रन करते रहे साथ तरहें का अनाज ले ले साथ तरहें के कुछ भी ले ले जैसे आटा हो गया, कोई दालें ले ले लीजिए, बेसन ले लीजिए अलग लग तरेंगे, साथ तरेंगे, कुछ भी ले लीजिए चने की दाल, मुंगी की दाल, मा, मा साबुत आटा हो गया, बेसन हो गया, ऐसे साथ तरेंगे, अनाज आप इकठे कर लीजिए जितना आपका दिल करें उतना चाहे आप ले लीजिए चुटकी चुटकी बर लेंगे तो फिर कीडे मकोडों को डालना पड़ेगा यदि आप एक एक कटोरी लेते हैं तो साथ लिफाफों में अलग लग उनको डाल लीजिए और अपने पास रख लीजिए और फिर ये अगरबत्ती का तोटका अपने करना है और फिर अगरबत्ती को जला दीजिए अगरबत्ती जो जलानी है वहाँ पर बिलकुल पास ही ये समान पड़ा रहे और जब तक पूरी अगरबत्ती जलती नहीं है समान वहीं पर रहेगा अब अनाज पास पड़ा रहेगा जब तक अगर बत्ती पूर नरूप से नहीं जलती है पूरी समापत नहीं होती है वो अनाज वहीं पड़ा रहने दे तत पस्चा तो वह है उनाज उठाएं और किसी को दान करते हैं जहां पर दान करने का प्रविजन नहीं है, वहां पर आप किसी मंदिर गुर्दवारे में लंगर में दे सकते हैं, मंदिर गुर्दवरा भी नहीं है तो जल परवा कर सकते हैं यदि आपने कीड़ों को डालना है फिर थोड़ा-थोड़ा लीजिए और कीड़ों को डाल दीजिए असर एक सा है किसी में भी कम यदा असर नहीं है अब आप मेरे को पता है कि मेरे को मेसेज करेंगे आज कुण कुण सनले तो मैं बता रहा हूँ इसे आपको लाब मिलेगा ये सारा करम सूरे डूबने से पहले पहले करें इसको बढ़ाना है हमने वार बार कहता हूँ कि हम अपने पुन्य को बढ़ाएं आपको जिस सदी में प्रमात्मा ने पैदा किया है उस सदी में सोशल मीडिया है पहले लोग घर घर जाका लोगों को सही सला देते थे तो उनको पुन्य की प्राप्ति होती थी फिर मैसेज चले प्रमात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात इस परकार मिलेगा तो ये टोटका कीजिए इससे आपको बहुत अधिक लाब होने वाला है इससे क्या होगा अब आपके मन में स्वाल होगा किससे क्या होगा इससे ये होगा एक तो आपके नोगे-णोग रहे शांत होंगे और दूसरा परिवारिक सुख मिलेगा और नोकरी वगरा में वपारादी में तरक्की की तरफ आप अगरसर होंगे और जो कारे आप आने वाले अगले 40 दिन में करने वाले हैं उनमें आपको बहुत असानी रहेगी सफलता मिलने के चांसिस बढ़ेंगे और यदि कोर्ट का चारी के केस है तो उसमें भी आपके हक में फैंसला जाएगा और यदि आप नहीं यहादirsiniz जाएगा काज और यहादि आप कोई अदिक लाब जह लिए उसे नहीं लिए कैसे से अनेक लाव आपको जब मिलते हो तो वे अवश्य करना चाहिए दिल से करना चाहिए यदि आप फैमली के लिए करें तो संकलब जरूर कर लें और यदि आप अपना-पना कर सकते हैं तो क्या बात है फिर तो बहुत अधिक लाव मिलेगा तो इस तरह से कीजिए पूर्ण र इचा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बा तो आप वाटसेटे पर पूछ सकते हैं, इसके लीए हम फीस लेते हैं, जो हम गरीबों के कारियों में इस्तेमाल करते हैं. ध्यान रखिएगा कि जब आप जनम पत्री भीजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमिजेटली उसका हम आपको बता देते हैं परन्तु यदि योग है तो अच्छे डंग से देखकर ही बताते हैं हमारी जनम पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सारे योग होते हैं आपने देखा होगा बहुत सारे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है बहुत सारे लोगों का काम नहीं चलता है बहुत सारे लोगों को करजा रहता है रोगी रहता है क्यों रहते है इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है जब हम जनम पत्री देखकर उपाई डूनते हैं और आप लोग उन उपाईों को करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है, किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है, तो हम मैं इजाज़त चाहूंगा, और आशा करता हूं कि आप ये वीडियो और दिक सदिक शेयर करेंगे, क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे, उसका लाब आपको भी मिलेगा, त और कैसे सब करता हूंतं वैज करते हूं